सत्संग। आदि गुरु शंकराचार्य जी द्वारा रचित शिव मानस पूजा का आज पांचवा श्लोक। प्राचीन भारतीय मनीषा का सौंदर्य है कि सभी की सोच का वो सत्कार करती है, अपना अस्तित्व गवाए बिना सभी का सत्कार। काल की गणना हमारे यहाँ उस अनजाने समय में आरंभ हुई जो कितने लाख या कितने करोड़ वर्ष पूर्व हुआ, इसका उल्लेख पूर्व के एक सत्संग में मैंने किया था। जब संवत्सर रचे गए, मनवंतर रचे गए, काल के बड़े बड़े खंड रचे गए, फिर भी वर्तमान समय का सत्कार करते हुए आज के इस दिन प्रतिपल मंगलमयी हो, इस भाव के प्रसार से आज का सत्संग आरंभ करते हैं। श्लोक आपकी स्क्रीन पर सामने, एक एक शब्द बड़ा महत्वपूर्ण और भाव रूप बहुत सिर का बोझ उतारने वाला। कर चरण कृतम वाक कायजम कर्मजम वा श्रवण नयन जम वा मानसम वा अपराधम विहितम अविहितम वा सर्वम एतद क्षमस्व जय जय करुणा अब्धे श्री महादेव शंभो। महादेव शंभो, महादेव शंभो। यज्ञ के उपरांत हम प्रार्थना करते हैं ना, आवाहनम न जानामि नैव जानामि पूजनम विसर्जनम न जानामि क्षमस्व परमेश्वर मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तिहीनम सुरेश्वर। इस प्रकार एक क्षमा याचना हम करते हैं अपने भीतर की उस निर्मलता को बनाए रखने के लिए, द इनोसेंस। उसी स्वरूप में ये श्लोक वही कहता है, मैंने जो कुछ भी किया कर चरण कृतम, कर हाथों से, कर माने हाथ, पैरों से चरण कृतम किया, जो भी हाथों से पैरों से कोई कर्म किया, वाक कायजम, अपनी वाणी से अथवा शरीर, समूचे शरीर के किसी अंग से, द्वारा, जम माने द्वारा से, कर्म जम, कोई कर्म किया अथवा श्रवण, कुछ भी मैंने ऐसा श्रवण किया, सेवन किया, नयन जम, आंखों से, मानसम, मन से, व अपराधम, कोई अपराध किया, अर्थात जो ना करने योग्य था, जो वर्जन की दृष्टि में आता था, जो सिद्धांत की दृष्टि पर अनीति परक था, वो मुझसे हो गया अगर किसी भी प्रकार से। इसलिए एक एक उल्लेख किया, कर हाथों से, चरणों से, वाकवाणी से, काय पूरे शरीर से, कर्म से, नयनों से, और यहाँ श्रवण में कानों को मुख्य माना जाता है। यूं तो श्रवण शब्द का तात्पर्य कुछ भी प्राप्त करना, सेवन करना, एब्जॉर्ब करना, पर यहां इसको कानों के दृष्टि से भी जाना जा सकता है। मन से किसी रूप में, चाहे वो कल्पना हो, चाहे विचार हो, कुछ भी हो, अपराध किया है। विहितम अविहितम, अब विहितम अविहितम बड़ी टेढ़ी खीर है। विहितम तो समझ में आ गया, जो कर्म मुझसे हो गए, जो मैंने गलतियां कर दी। अविहितम जो नहीं कर पाया, अब नहीं कर पाया का अर्थ ये नहीं जो गलतियां नहीं कर पाया, अविहितम अर्थात जो करने योग्य था नहीं कर पाया, करने से चूक गया, करने से रह गया। विहितम अविहितम व सर्वम एतद, ऐसे जो भी है वो समस्त उन सब के लिए, सबके लिए क्षमस्व, क्षमा करना। जय जय, जिसकी कभी पराजय नहीं हो सकती। किसकी जय हो रही है? यहां साथ में जोड़ा, करुणा अब्धे, करुणा के, कंपैशन के, अब्धे माने सागर, सागर विराटता का प्रतीक है। एक करुणा के सागर आपके समक्ष क्षमा याचना है। और अंत में उनके लिए संबोधन, श्री महादेव शंभो।
जो कल्याणकारी है। महादेव शंभो महादेव शंभो। अब इसे गाने वाले गाएंगे, रिकॉर्डिंग्स का फॉर्मेट बदल के मैं दोबारा भेजूंगा, किसी से बदलवाऊंगा। जैसे आया था भेजा, बहुत से लोग नहीं खोल पाए उसे, मुझे सूचना प्राप्त हो गई, मैं करूंगा। पर गाने वाले इसको बहुत सुंदर रूप से गाएंगे, मैं इसे गा नहीं रहा हूं। पर श्लोक है, कर चरण कृतम वाक कायजम कर्मजम वा श्रवण नयनम जम वा मानसम वा अपराधम विहितम अविहितम वा सर्वम एतद क्षमस्व जय जय करुणा दे श्री महादेव शंभो, श्री महादेव शंभो, श्री महादेव शंभो। इस भाव से आज ये सत्संग शिव मानस पूजा का तो पूर्ण होता है, पर इसके साथ जो हमें इसे दोहराने, स्मरण करने का क्रम है वो पूर्ण नहीं हो रहा। उसके लिए हम इस ध्यान के साथ इस पूरे स्तुति को कुछ दिन अवश्य गा करके और प्रतिदिन स्मरण करेंगे, प्रतिदिन गाएंगे और प्रतिदिन इसको स्मरण करेंगे, जिससे हमारी स्मृति में चला जाए। कुछ दिन, कुछ दिन भी दोहराया जाएगा पूरा तो स्मृति में जाना आरंभ हो जाएगा। बाकी आप भी इसको अपने यहाँ स्मरण करना, ठीक है। प्रतिपल मंगलमय हो, प्रतिपल कल्याणकारी हो, प्रतिपल उत्कर्ष से भरा हुआ रहे, ये मेरी आप सभी के प्रति ईश्वर चरणों में प्रार्थना याचना, ब्रह्म ऋषि चरणों में प्रार्थना याचना है। हम सभी का कल्याण हो, आत्मोत्कर्ष हो। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।